क्या आपको पता है कि अमेरिका में पिक्चरों को किस तरीके से रेटिंग दी जाती है? कि ये पिक्चर बच्चों के लिए है या फिर बड़ों के लिए है? In total American Motion Picture Association के पास टोटल पांच rating system है। सबसे पहले आता है जी, मतलब जनरल ऑडियंस। अभी गर्मा गर्मी पैदा होने से लेकर के मरने तक कोई भी देख सकता है। फिर आता है पीजी रेटिंग, मतलब पेरेंट्स के सुझाव में या उनके मार्गदर्शन में देखी जानी चाहिए। फिर आता है पीजी थर्टीन, जिसका मतलब है कि पेरेंट्स को स्ट्रांगली आगाह किया जा रहा है कि तेरह साल की कम उम्र वाले बच्चे इस माल को कंज्यूम ना करें। फिर आता है आर रेटिंग, जिसका मतलब होता है रेस्ट्रिक्टेड, कि सत्रह साल से कम उम्र वाले बच्चे को पेरेंट्स के साथ देखना इम्पोर्टेंट है। फिर आता है N C seventeen, only for adults, जिसका मतलब होता है चाहे कुछ भी हो जाए सत्रह साल या उससे कम उम्र वाले बच्चे इसे ना देखें, और इसमें वो सब भी होता है।